आपका स्वागत है इस आखिरी Indians in the WBBL में ऑन म्यूचुअल फंड सही है the outside view powered by FantasyAkhada.
मेरे रिटायरमेंट की बहुत फिक्र है तुम लोगों को।
हर किसी को अपने रिटायरमेंट की फिक्र होती है, तुझे शायद नहीं होगी।
हाँ। मैंने फिक्र नहीं, तैयारी की है म्यूचुअल फंड्स के साथ।
Mutual fund?
मैंने अपने पैसे बरसों से म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट किए, इसलिए कह रहा हूँ रिटायरमेंट प्लानिंग के लिए म्यूचुअल फंड सही है।
म्यूचुअल फंड निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।
बहुत सारे अच्छे परफॉर्मेंसेस हुए, आ, कुछ प्लेयर्स एकदम टॉप हुए, कुछ प्लेयर्स का नहीं चला बोल बाला। इस WBBL में थे सबसे ज्यादा 8 इंडियन प्लेयर्स, लेकिन कोई भी प्लेयर दिखा नहीं हमको WBBL final में, जब स्कॉर्चर्स ने स्ट्राइकर्स को हराया फिनाले में to win their first WBBL trophy. आइए देखते हैं उन 8 women's Big Bash League Indians को कि उनका परफॉर्मेंस क्या था इस पूरे बिग बैश लीग में। पहले प्लेयर, मैं नीचे से ऊपर तक शुरू करूंगा, अ, जिनका परफॉर्मेंस मुझे ज्यादा अच्छा नहीं लगा वहां से शुरू करूंगा, से प्लेयर ऑफ the tournament तक। जी हाँ, उ-, उतना मुझे बताने की आपको अब जरूरत नहीं है। पहली प्लेयर की बात करता हूं मैं, चलते हैं बॉटम होबार्ट हरिकेन्स की तरफ। अम, Richa Ghosh खेली नंबर 4-5, कंसिस्टेंटली उनको अपॉर्चुनिटी दी हरिकेन्स ने, बेस्ट थिंग they did. अ, 14 मैचेस खेले उन्होंने, एक सौ बासठ रन। अगर आप वो मैचेस और रन्स देखो तो आपको समझ में आ जाएगा कि सिर्फ 12 की औसत से रिचा ने रन बनाए, कोई अर्धशतक नहीं, कोई शतक नहीं। और, अम, एक ही अच्छा परफॉर्मेंस मुझे पूरे टूर्नामेंट में लगा, वो 43 रन जो उन्होंने पहले ही हफ्ते में मार दिए थे। उसके बाद से अगर रिचा का परफॉर्मेंस देखा जाए तो वो कुछ खास नहीं है। मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि शायद Richa Ghosh इस चैलेंजर ट्रॉफी में दिखेंगी, लेकिन वो नहीं दिख रही है। अ, उनको रेस्ट दिया गया है, वेल डिजर्व्ड रेस्ट है, पिछले 5 महीने से बाहर है, फाइनली कुछ रेस्ट मिलेगा, अ, time to make a comeback, let's see when, uh, and let's see how. लेकिन अगर पूरे WBBL में देखें तो Richa Ghosh का परफॉर्मेंस बिलो एवरेज, बिलो एवरेज था। अ, चाहेंगी कि वो और बेटर करे, लेकिन हाँ अभी टाइम है। From an 18 year old to a 17 year old, uh, जी हाँ, uh, दूसरी प्लेयर Shafali Verma की बात करते हैं। सिडनी सिक्सर्स के लिए खेली, वो जो स्लॉट था जो मैंने हर, अ, नियरली हर, अ, इसमें बताया है, मुझे सिक्सर्स मैनेजमेंट का बिल्कुल पसंद नहीं आया। कभी ओपन कर रही है, कभी 4-5 पे खेल रही है। एक सौ इक्यानवे रन बनाए उन्होंने तेरह मैचेस में at an average of 17.36, खास नहीं है। Shafali Verma के जिस हिसाब से उन्होंने एक पूरा ऑरा बनाया है पिछले डेढ़ दो साल में, 2019 में जब से उन्होंने डेब्यू किया है तब से अब तक, सिक्सर्स का बहुत चाहती होंगी कि हाँ शेफाली और हीली जब टॉप पे बैटिंग करेंगे तब जाके सिक्सर्स जीत सकती है। सिक्सर्स नहीं क्वालिफाई हुआ था टॉप फोर में और शेफाली का performance below average, again below average ही परफॉर्म किया उन्होंने। अगर आप उनका हर जगह स्कोरिंग पैटर्न देखें तो दो से तीन मैच थोड़े ठीक ठाक हुए, उसके बाद में तो जीरोस बहुत सारे बने, सिंगल डिजिट बहुत सारा बना। तो Shafali Verma again well deserved rest, उनको रेस्ट चाहिए, a time to refresh herself and make a comeback, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। uh, और जैसी ही वो कमबैक करेंगी we all know कि Shafali Verma क्या कर सकती है, वो ही देखना अब बाकी है। तीसरे प्लेयर की अब बात करते हैं, बड़ौदा से खेलती है, उधर सिक्सर्स के लिए खेली है। बड़ौदा से इसीलिए बोल रहा हूं क्योंकि अब वो चैलेंजर ट्रॉफी खेलने वाली है। और अगर आप उनका WBBL परफॉर्मेंस देखें, 12 मैचेस खेले, 9 ही विकेट लिए, औसत वगैरह सब ठीक है, इकोनॉमी भी ठीक है, सिक्सर्स क्वालिफाई नहीं हुआ। और मैं जो पूरे WBBL के रैप में बोल रहा हूं कि आपको एक वो player of the match performance चाहिए, आपको एक परफॉर्मेंस चाहिए जिसमें आप 3-4 wickets low. Radha Yadav is a wicket taking bowler, अगर 12 मैचेस में 9 ही विकेट है तो कहीं तो गड़बड़ है। उनको ये चाहती होंगी कि वो कंसिस्टेंटली विकेट ले और consistently player of the match performance वाला परफॉर्मेंस करें, लेकिन दोनों भी नहीं हुआ तो उनका WBBL भी खास नहीं था, एवरेज था। चाहेंगी कि चैलेंजर ट्रॉफी में एक रिटर्न मारे तभी जाके वो वर्ल्ड कप स्पॉट फिक्स होगा, क्योंकि स्पिनिंग में काफी तगड़ा वार है यहां पर। चलिए बात करते हैं एक स्पिनर से दूसरी स्पिनर की। और पूनम यादव पहली बार WBBL, पहली बार एक फ्रेंचाइज टूर्नामेंट खेल रही थी। तेरह मैचेस खेले हीट के लिए, दस विकेट लिए, हीट नंबर तीन पर फिनिश किया है। A lot of credit to Poonam, एक दो मैचेस बहुत अच्छे हुए उनके, लेकिन अगेन स्पिनर्स से ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप विकेट लो, uh, उतने कंसिस्टेंटली नहीं मिले। Again same player of the match performance type performance ज्यादा नहीं हुआ। uh, ये होना चाहिए। रेस्ट अभी करेंगी, लेकिन जब रिटर्न करेंगी तो अगेन वर्ल्ड कप स्पॉट मेरे हिसाब से मुझे कोई दोहराया नहीं है कि वो पंद्रह में रहेंगी, हंड्रेड परसेंट रहेंगी मेरे हिसाब से। लेकिन अगर आपको कंसिस्टेंटली ग्यारह में रहना है न्यूजीलैंड में तो आपका परफॉर्मेंस अच्छा होना चाहिए, चाहे वो न्यूजीलैंड के ओडीआईज में हो, चाहे वो वार्म अप्स में हो, आपको परफॉर्मेंस अच्छा करना पड़ेगा तभी आप ग्यारह में जगह बना पाओगे वर्ल्ड कप के लिए। आ, मिलते हैं अगली स्पिनर से, दीप्ति शर्मा।
Again I will not say great performance, average performance था उनका भी। बैटिंग uh, में कुछ 35 के एवरेज से उन्होंने रन बनाए, हाईएस्ट 44 not out है। उनके मैक्सिमम मैचेस में उन्होंने not out performances ज्यादा थे, इसीलिए वो एवरेज स्लाइटली अप दिख रहा है हमको। और उन्होंने 13 विकेट लिए। सो, मेरे हिसाब से वो विकेट टैली बहुत अच्छी दिख रही है। विकेट्स ही दीप्ति शर्मा मानी जाती है कि हाँ वो विकेट्स लेंगी, वो आपको पावर प्ले में आके विकेट्स दिलाएंगी, वो आपको विकेट्स दिलाएंगी डेथ में। तो मेरे हिसाब से वो काफी इंपॉर्टेंट है। लेकिन अगर आप देखो तो स्नेहा राणा ने परफॉर्मेंस बहुत अच्छा किया है डोमेस्टिक में। वो एक वो जो स्पॉट है ना ऑफ स्पिनिंग ऑलराउंडर वाला, वो स्नेहा राणा भी उतनी ही पुश कर रही है। अभी India ए को लीड करेंगी राणा, तो एक कंपटीशन है नंबर 11 में कौन सा ऑफ स्पिनिंग ऑलराउंडर खेलेगा। राणा ने ये भी दिखाया है कि वो फिनिशर एक बहुत अच्छी है, वो अच्छा आके फिनिश कर सकती है। तो दीप्ति शर्मा के ऊपर एक डबल प्रेशर रहेगा कि वो कैसे आके ठीक कर दे और उनका स्पॉट बरकरार रखे, जबकि राणा को 11 से बाहर रख सकती है कंसिस्टेंटली। अगली प्लेयर की बात करते हैं, आ जाते हैं अब रेनेगेड्स के तरफ। मेलबर्न रेनेगेड्स टॉप 3 फिनिश, बहुत बेहतरीन performance, no doubt about that, and a lot of credit goes to those two Indians. पहली इंडियन की बात करते हैं, Jemimah Rodrigues, 333 रन बनाए हैं इस पूरे श्रृंखला में। अगर बोला जाए तो एक उनको एक सेकंड बर्थ मिला है क्योंकि उनका परफॉर्मेंस नॉर्दर्न सुपरचार्जर्स 100 में और अब WBBL में उनका परफॉर्मेंस काफी अच्छा रहा है, इसीलिए मैं बोलता हूँ सेकंड बर्थ मिला है, क्योंकि अब वो वो जो India का एक स्पॉट था जहां से उनको बाहर निकाल दिया था, अब वो कंसिस्टेंटली डोर नॉक कर रही है कि मेरा परफॉर्मेंस अच्छा है, अब मुझे आपने टीम में लेना चाहिए। मेरे हिसाब से वो काफी इंपॉर्टेंट था। दो मैच दो फिफ्टीज बनाई, 75 बनाया एक थंडर के अगेंस्ट। मेरे हिसाब से एक ओवरऑल अगर Jemimah Rodrigues का परफॉर्मेंस देखा जाए रेनेगेड्स के लिए तो काफी इंपॉर्टेंट था, काफी अच्छा था और बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस किया जेमीमा ने। यही अब वो एक ब्लू जर्सी में रिपीट करने की बारी आती है, वो उनको अब करना पड़ेगा। अब मेरे हिसाब से उनको चांस देना भी चाहिए और अब उन्होंने वो ब्लू जर्सी में परफॉर्मेंस रिपीट करना चाहिए। अब टॉप 2 पे आ जाते हैं Smriti Mandhana, India की उपकप्तान है, थंडर के लिए ओपन कर रही थी और शायद वो एक परफॉर्मेंस उनका स्टार्टिंग में कुछ ज्यादा अच्छा नहीं था, लेकिन by the end of the tournament Mandhana ने दिखा दिया कि why she is one of the most fearless players in the game.
तीन सौ सतहत्तर रन बनाए, एक शतक, दो अर्धशतक, और वो जो शतक था वो WBBL के हिस्ट्री में नंबर एक पर पहुंचा दिया है उनको, 114 नाबाद। जी हाँ, इक्वल होता है एश गार्डनर के साथ, लेकिन 114 पे वो आउट हो चुकी थी, नाबाद है तो एक स्लाइटली अपर पोजीशन पे Smriti Mandhana आज आ चुकी है। दो अर्धशतक बनाए। थंडर का परफॉर्मेंस बहुत ही बेकार था, लेकिन मांधना का अगर इंडिविजुअल परफॉर्मेंस देखा जाए तो 35 की एवरेज के साथ जब आप 377 रन बनाते हो, एक शतक मारते हो, तो मेरे हिसाब से आपका इंडिविजुअल परफॉर्मेंस काफी अच्छा था। बट अगेन वो एक मांधना से सिर्फ जब भी देश विश करेगा तो वो एक ही विश करेगा कि और थोड़ा कंसिस्टेंसी अगर आप दिखा दो तो वो जो वर्ल्ड कप है वो भारत को आप जिता सकते हो। अब जब वर्ल्ड कप की बात आती है, भारत को जिताने की बात आती है, तो एक नाम सबके दिलो दिमाग में है जिन्होंने Australia के छक्के छुड़ा दिए थे, 171 नाबाद बनाया था उस सेमीफाइनल में 2017 के, और एक चांस दिलाया था कि भारत फाइनल में आए और भारत फाइनल में England को हराए। तो अब वो ही सेम Harmanpreet Kaur हमें इस टूर्नामेंट में दिखी। अगर आप पूरा साल देखो हरमन का, तीन से चार इंजुरीज, कोविड, सबने शायद रूल आउट कर दिया था हरमन को कि अरे यार इससे नहीं होगा। लेकिन अगर आप पूरा WBBL देखे हो तो क्या बेहतरीन बल्लेबाजी और क्या बेहतरीन गेंदबाजी की है Harmanpreet Kaur ने आ, कि उनको प्लेयर ऑफ the tournament दे दिया गया है। जी हाँ, सोफी डिवाइन ने काफी टक्कर दी थी, तो पिछले दो बार प्लेयर ऑफ the tournament रह चुकी है। चाहती होंगी कि इस बार भी मिले, लेकिन Harmanpreet Kaur ने दिखा दिया कि no, wait for me, I am back. मेरे हिसाब से बहुत सारे संकेत दे दिए। भारत की जो टी ट्वेंटी कप्तान है वो चाहेंगी कि न्यूजीलैंड में हिंदुस्तान का झंडा लहराए और हम वो वर्ल्ड कप जीत के आए, यही वो चाहेंगी। और मेरे हिसाब से उनसे बेहतर ये ऐसा तड़कता फड़कता परफॉर्मेंस कोई नहीं दे सकता है। इतनी बेहतरीन बल्लेबाजी, इतनी बेहतरीन गेंदबाजी की है उन्होंने। पंद्रह विकेट इंडियंस में सबसे ज्यादा विकेट उन्होंने लिए, 406 रन इंडियंस में सबसे ज्यादा रन्स भी उन्होंने बनाए। मेरे हिसाब से Indians in the WBBL player of the tournament भी one and only Harmanpreet Kaur ही रहेंगी। सो, हाँ, ये था इस साल का सबसे आखिरी Mutual Funds सही है, the outside view powered by FantasyAkhada, Indians in the WBBL wrap. मिलेंगे हम, और सीरीज है, चैलेंजर ट्रॉफी आ रहा है और बहुत सारी सीरीज है, उस पर हम जरूर मिलेंगे। But till then, see you and take care.
Direct plan.
Mutual fund में खुद से इन्वेस्ट करने का ये एक ऑप्शन है, इससे कमीशन बच जाता है।
अरे यार जस्सी मुझे बताना।
डायरेक्ट प्लान में सोच समझ कर इन्वेस्ट कर तो ही फायदा है।
सही है। तेरी इतना भारी।
म्यूचुअल फंड निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।